now in the third situation it says which of them are like terms and which are unlike terms the first situation अगर आप notice करो this would be of unlike क्यों इसको unlike बोलेंगे क्योंकि एक के पास x है as a variable और दूसरे के पास y है second situation is of like like terms क्यों like है यह है because they have x in it दोनों के पास x है third भी हमारी like situation में जाएगे और ध्यान रखना q क्योंकि a b दिया हुए और भी यह दिया हुए आगे बीचे है तो इससे फरक नहीं पड़ता बस हमें powers check करनी होती है कि दोनों की same है यह नहीं fourth situation is of unlike unlike q है क्योंकि एक के पास x y और दूसरे के पास x है fifth में हमारे पास है x y square और दूसरे के पास है x square y so it would be unlike q unlike होगा क्योंकि एक की पावर x की 1 है और दूसरे की y की पावर 2 है और y सा वर्सा हो रहे है sixth is like like top क्योंकि पी एक पार है और q दो बार है दोनों ही situation में then we have the seventh one m एक पार है n दो बार है पहले वाले में और दूसरे वाले में m एक पर n दो बार तो unlike माना चाहिए तो यह powers must be same चाहिए आगे पीछे ओ पावर से होनी चाहिए